Police commissioner जे रविंद्र गौड़ ने दागी पुलिसकर्मियों पर निलंबन का डंडा दूसरे दिन भी चलाया। पासपोर्ट में घूसखोरी में 25 और नाप दिए। निलंबितों का आंकड़ा 56 के पार पहुंच गया है। अब भ्रष्ट थानेदारों का नंबर आ सकता है। फिलहाल शाहगंज के थानेदार धर्मेन्द्र भाटी को न्यू आगरा थाने का प्रभार सौंपा गया है।
बृहस्पतिवार को पुलिस भी पुलिस कमिश्नरेट में भ्रष्टाचार विवेचना में लापरवाही और पासपोर्ट के सत्यापन की रिपोर्ट लगाने की एवज में रिश्वत के आरोप में पाँच दरोगा और 25 पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया गया है। पश्चिमी जोन के एक प्रशिक्षु, चार प्रमुख आरक्षी और पंद्रह आरक्षी शामिल हैं। पूर्वी जोन में एक प्रशिक्षु महिला दरोगा और मुख्य आरक्षी पर कार्रवाई की गई है। इससे पहले बुधवार को एडीसीपी सिटी के साथ दरोगा समेत 30 पुलिसकर्मियों को निलंबित किया गया था। डीसीपी पश्चिमी जोन सोनम कुमार को सरकारी कर में अनुशासनहीनता, पासपोर्ट रिपोर्ट में रुपए मांगने और थाने आने वाले लोगों से अभद्रता करने की शिकायत मिली थी। बरहन थाने में तैनात आरक्षी श्यामवीर सिंह के विरुद्ध नशा कर थाने पर आने वाले लोगों से अभद्रता करने की शिकायत थी। इसी तरह खंदौली थाने के आरक्षी प्रवीण कुमार पर पिछले महीने ग्रामीणों द्वारा दुर्घटना करने वाले पकड़े गए ट्रैक्टर को गायब करने का आरोप था। आगरा Police Commissioner जे रविंद्र गौड़ का मकसद है कि पुलिस महकमे से भ्रष्टाचार खत्म हो जाए, पीड़ित को समय पर न्याय मिले, लेकिन थाने आने वाले पीड़ित को न्याय मिलने की बजाय उनका उत्पीड़न होता है। मुकदमा दर्ज करने के लिए जूते घिसने पड़ते हैं। SEA NEWS के लिए मनीष जैन की रिपोर्ट।
आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल SEA NEWS के यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें।